आज हम बनाएंगे एकदम शादियों और पार्टियों में बनने वाली shahi paneer ki sabji. वही खुशबू, वही टेस्ट, गजब की सब्जी बनती है। आप ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। Hello friends, Indian desi food में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर लिए हैं 400 ग्राम पनीर है, तीन मीडियम साइज का टमाटर रखे हैं, चार प्याज है, इसको भी बारीक काट लिए हैं, अदरक लहसुन एक इंच अदरक का टुकड़ा है, दस से बारह लहसुन, दो सूखी लाल मिर्च, दो हरी मिर्च और दस से बारह हम काजू रखे हैं। चूल्हे पे रखे हैं कढ़ाई, तेल डाल के यहाँ पे हरी मिर्च और लाल मिर्च डाल के कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। अब इसमें काजू, लहसुन, अदरक डाल के इसको भी कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। अब यहाँ पे हम प्याज डाल देंगे। अब प्याज को भी दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। टमाटर डाल के हाफ टी स्पून नमक और सबको अच्छे से मिक्स करके ढक्कन से हम ढक देंगे मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए, जिससे प्याज टमाटर सब अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो अच्छे से फ्राई हो गई है, सॉफ्ट भी हो गया है। अब यहाँ पे हम चूल्हा को ऑफ कर दिए हैं, इसे ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद इसे हम ग्राइंडर जार में रख के इसका हम प्यूरी बना लेंगे, बिन पानी डाले हुए पीसेंगे। चूल्हे पे रखे हैं कढ़ाई, इसमें डाले हैं तीन टेबल स्पून घी। घी में डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा, दो तेज़पत्ता, दो पिंच हींग और डाल के सबको लो फ्लेम पे पकने दें। अब यहाँ पे हम डालेंगे दो टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्ची, तीखी कम होती है, ऐसे सब्जी में कलर बहुत ही बढ़िया आता है। और जो प्यूरी बनाए हैं वो डाल के यहाँ पर फ्लेम को अभी लो रखें और सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे सूखे मसाले में एक टेबल स्पून सब्जी मसाला, हाफ टी स्पून हल्दी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक पहले भी हम डाले हैं तो अभी हम हिसाब से नमक डालेंगे। और सबको अच्छे से मिक्स करके ढक के हम तीन से चार मिनट लो टू मीडियम पे मसाले को पकाएंगे। तो मसाला अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसमें हम पनीर डालेंगे। अब पनीर को अच्छे से मिक्स करके इसको भी हम दो से तीन मिनट ढक के भूनेंगे तेल छोड़ने तक। अच्छे से मसाला फ्राई हो गई है पनीर के साथ, आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम पानी डालेंगे। पानी आप अपने हिसाब से डालें, आपको कितनी ग्रेवी रखनी है। मैं यहाँ पे थोड़ा पानी ज़्यादा डाली हूँ, इसलिए कि चावल के साथ खाना है। हाफ टी स्पून गर्म मसाला डाल के अच्छे से मिक्स करके हम ढक्कन से तीन से चार मिनट के लिए ढक देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो सब्ज़ी बन के रेडी है, ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है। मैं यहाँ पे चूल्हा को ऑफ कर देती हूँ और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता हम फैला करके डाल देंगे। यहाँ पे हम ढक्कन से कुछ देर के लिए ढक देंगे। मैं इसे एक बाउल में सर्व कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, आपको देख के ही समझ आ गई होगी कितनी टेस्टी सब्जी बनी है। अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।